नमस्कार, आज इस वीडियो में मैं आपको अबेकस लेवल 1 का टॉपिक विदाउट कॉंप्लिमेंट ही करवाने वाला हूँ, पिछले वीडियो में मैंने विदाउट कॉंप्लिमेंट टॉपिक के सिंगल डिजिट के अडिशन और सब्ट्रेक्शन करवाई थी, अगर आपन मैं डबल डिजिट का अडिशन और सब्ट्रेक्शन आपको करवाऊँगा, तो डबल डिजिट के टू रोज के कुछ सम्स करके देखेंगे, उसके बाद हम टू डिजिट के थी रोज के और फोर रोज के हम स्ट्राय करेंगे, तो एक सम ले लेते हैं, फिफ्टी फोर प्लस फॉर्टी फाइव, फिफ्टी फोर प्लस फॉर्टी फाइव करने के लिए हमें, पहले टेन स्रोट पर फिफ्टी, वन स्रोट पर फोर ड्रो करना पड़ेगा, बन गया फिफ्टी फोर, अब हम इसमें फॉर्टी फाइव एड़ करेंगे, फॉर्टी फाइव एड़ करने क एक और सम ले लेते हैं, तू रोस का, टू डिजिट्स का, 21 प्लस 7, तो दोस्तों पहले तो हम इस आबेकस को क्लियर करतेंगे, और फिर 21 बनाएंगे, 2, 121, इसमें हमें 7 एड़ करना है, 7 एक सिंगर डिजिट नमबर है, और 7 वन स्प्लेश पर ही एड़ हो सकते हैं, तो हम वन स्प्लेश पर 7 डिरेक्ट एड़ कर देंगे, तो दोस्तों आंसर आ गया हमारा 2, 8, 28, एक और सम ले लेते हैं, 34, minus 23, beats को clear कर देते हैं, बनाएंगे 34, 3, 4, 34, minus 23, minus 2, minus 3, दोस्तों आंसर आ गया हमारा 11, एक और सम ले लेते हैं, 14, plus 25, 25, इसी clear कर देंगे, बनाएंगे 1, 4, 14, add कर देंगे 25, 25, 2, 5, दोस्तों आंसर आ गया हमारा 3, 9, 39, एक लास्ट सम और ले लेते हैं, 87, minus 66, clear करेंगे, इस सम को करने के लिए हम सबसे पहले 87 बनाएंगे, 87, 87, subtract कर देंगे हम 66, 10 slot पर 6 निकालेंगे, और 1 slot पर 6 हटाएंगे, तो आंसर आ गया हमारे पास 2, 1, 21, तो दोस्तों देखा आपने, हमने 2 digits के सम्स, 2 rows में किस तरह solve के, अब हम 2 digits के ही 3 rows के कुछ sums solve करेंगे, clear कर देते हैं, और मैं यहाँ पर कुछ sums लिख देता हूँ, जैसे की 46, plus 52, minus 27, एक और ले लेते हैं सम, 28, minus 11, minus 6, एक और सम लिखेंगे, 89, minus 73, plus 50, एक और सम ले लेते हैं, 95, minus 30, minus 50, एक और सम ले लेते हैं, 77, minus 52, minus 10, तो दोस्तों यह 5 sums मैंने लिए हैं, 2 digits के 3 rows के, तो हम इन सब्सकी practice करते हैं, so that आपकी और ज़्यादा अच्छे से practice हो जाए, सबसे पहले बनाएंगे 46, 4, 6, 46, फिर add कर देंगे 52, 5, 2, 52, फिर subtract कर देंगे 27, 2 और 7 subtract कर देंगे, answer आगया हमारे पास, 7, 1, 71, लिख देता हूं मैं 71, clear कर देते हैं, ले ले लेते हैं, एक और सम, 28, 2, 8, 28, minus कर देंगे 11, 1, 1, फिर subtract कर देंगे 6, 6 subtract करने के लिए हमें, one slot पर आना होगा और हमने minus कर दिया 6, दोस्तों answer बचता है हमारे पास 11, clear कर देंगे beats, एक और सम ले लेते हैं, 89, 8, 9, 89, minus 73, 7 minus करेंगे और यहाँ पर हम 3 minus करेंगे, फिर add कर देंगे 50, 50 add करने के लिए हमें 10 slot पर आना होगा, यह बन गया हमारा, यह add हो गया हमारा 50, तो दोस्तों answer आ गया, 6, 6, 66, clear कर देते हैं, एक और सम ले लेते हैं, 95, minus 30, direct हो जाएगा 30, 10 slot पर, फिर दोबाना हमें 50 minus करना है, फिर से हम 10 slot पर आएगे और upper bead हटा देंगे, क्योंकि यह हमारा 50 है, तो direct minus 50 हो जाएगा, दोस्तों answer आ गया, 15, 15, एक और सम कर लेते हैं, last sum, 77, पहले clear कर देता हूं, 77, minus 52, 5 हटाएँगे, 2 हटाएँगे, फिर minus 10 करने के लिए 10 slot पर, direct minus कर देंगे, 10, answer आ गया, 15, 15, तो दोस्तों, देखा आपने, हम 2 digits के addition और subtraction भी करने लगे हैं, without compliment topic में, अब हम, double digits के ही, 4 rows के कुछ sums देख लेते हैं, तो दोस्तों, 2 digits के, 4 rows के मैंने कुछ sums यहाँ पर लिखे हैं, अब हम इन sums की practice करेंगे, सबसे पहले clear कर देते हैं हम, आब एक असको, 25, plus 13, 1, 3, 13, minus 11, plus 21, 2, 1, 21, दोस्तों, आंसर आगया हमारा, 4, 8, 48, बढ़ते हैं, next sum की तरफ, बहुर बना देते हैं, 0, अब एकस पर, 49, 4, 9, 49, minus कर देंगे, 31, 3, 1, add कर देंगे, 51, 51, 51, और subtract कर देंगे, 1, 4, 40, 1, 4, 40, तो दोस्तों, आंसर आगया हमारा, 55, दिख देंगे, 55, बढ़ते हैं, next sum की तरफ, 99, 9, 9, 99, subtract कर देंगे, 34, 3, 4, फिर subtract कर देंगे, 55, एक single digit नंबर है, और single digit, once place पर जो है, subtract होगा, minus 5 करने के लिए, direct minus 5 हो जाएगा, और फिर add करना हमें, 36, 3, 6, 36, तो दोस्तों, आंसर आगया, 96, 96, बढ़ते हैं, अगले sum की तरफ, 13, 1, 3, 13, minus 2, direct, plus 61, 6, 1, 61, plus कर देंगे, 17, 17, 17, तो दोस्तों, आंसर आगया हमारा, 89, 89, क्लियर कर देते हैं, ले लेते हैं, अपना last sum, 56, 5, 6, 56, plus 41, 4, 1, 41, minus कर देंगे, 31, 3, 1, 31, फिर subtract कर देंगे, 15, 15, तो दोस्तों, आंसर आगया हमारा, 51, 51, तो देखा दोस्तों, आपने, किस तरह हमने, two digits के sums, without compliments के थूरू solve किये, चाहे वो two rows के थे, three rows के, या four rows, आप कितने भी rows की practice कर सकते हैं, और, इन double digits की practice करने के लिए, मैं आपने description box में, आपको एक link दे देता हूँ, जिस पर click करके, आप मेरे blog, गौपालसिदू.com पर पहुच जाएंगे, और, वहाँ पर, आप उन sums की practice कर सकते हैं, बहुत अच्छे से, जहाँ पर, आपको मिलेंगे, two digits के, sum, two rows के भी, three rows के भी, आपको ज्यादा से ज्यादा उनकी practice करनी है, तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, three digits के sums के साथ,